नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी पर यदि आप अमल करते हैं तो प्रतिफल आप उसका अवश्य ही देखते हैं। अक्सर हम आप लोगों के लिए नौ ग्रहों में अत्यंत महत्वपूर्ण व खतरनाक, आक्रामक व सबसे ज्यादा पीड़ा देने वाले ग्रह जो माने जाते हैं वह राहु ग्रह माने जाते हैं और इनसे संबंधित जानकारियां समय-समय पर हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए एक ऐसी ही जानकारी लेकर आए हैं। अक्सर ज्योतिष शास्त्र में जब भी हमें कोई ऐसा उपाय मिलता है कि जो लगता है कि आप लोगों तक पहुंचाना चाहिए और यदि कोई व्यक्ति इसे आजमाएगा, इस पे अमल करेगा तो प्रतिफल उसका अवश्य ही देखेगा। तो ऐसा उपाय जब भी हमें शास्त्र में मिलता है हम अतिशीघ्र आप लोगों तक पहुंचा देते हैं। आज भी एक ऐसा ही उपाय शास्त्र में जो हमें प्राप्त हुआ अध्ययन के दौरान, वो आप लोगों के लिए हम लेकर आए हैं। बताया गया है कि जब राहु ग्रह किसी भी प्रकार से शांत नहीं हो रहे हो, उनकी पीड़ा बढ़ते ही जा रही हो और व्यक्ति के सारे उपाय निष्फल साबित हो रहे हो, तो उस परिस्थिति में यदि कोई भी जातक इस उपाय को आजमाता है तो इसका प्रतिफल अतिशीघ्र ही उसे देखने में आता है और परिणाम स्वरूप राहु ग्रह शांत हो जाते हैं और कहीं न कहीं यदि उनसे हमें शुभ फल प्राप्त होना होता है, मिलना होता है, तो वह हमें अवश्य ही मिलता है। अत्यंत सरल है, सिद्ध है और एक बार करने में ही इसका चमत्कारिक परिणाम आपके हाथ में होता है। तो उपाय जानते हैं कि क्या है उपाय जो बताया गया है। बताया गया है कि एक चांदी का सर्प या मिश्रित धातु या चांदी का या पंचधातु का, वैसे चांदी या पंचधातु या मिश्रित धातु का भी बनता है। वैसे मिश्रित धातु लिखा हुआ नहीं था, चांदी या पंचधातु मिश्रित इसलिए हम कहते हैं कि राहु के लिए मिश्रित धातु का भी बहुत बड़ा महत्व है। तो इन तीनों में से किसी भी धातु का एक सर्प, सर्प की जो आकृति होती है अक्सर हमारे बीच वाली अंगुली से छोटी होनी चाहिए, घूम के, लंबा भी होगा तो घूम कर वह छोटा, अंगुली से बड़ा नहीं होना चाहिए, यह प्रमाण होता है ज्योतिष शास्त्र में। चांदी का सर्प बनाकर उसके मुख में गाय का गोबर, जो गाय का मल होता है, उसको थोड़ा सा चिपका दें। मल ना होने पर उसके मुख में शहद लगा दें। चांदी का सर्प बनाना है, उसके मुख में गोबर, गाय का गोबर उसके मुख में लगा देना, जिससे कि उसका मुख ढक जाए। यदि मुख गोबर नहीं मिलता है तो शहद, जो हनी जिसे कहते हैं, मध जिसे कहा जाता है, उसको उसके मुंह में लगा देना है। उसके पश्चात कोई स्टील का या लोहे का ऐसा डब्बा जो कि बंद हो जाए, उस डब्बे में लोबान का तेल, तारपिन का तेल या ये ना मिले व्यक्ति को तो तिल का या सरसों का तेल उस डब्बे में, जो स्टील का भी हो सकता है, लोहे का भी हो सकता है, छोटा होना चाहिए जो कि बंद हो जाए, उसमें लोबान का या तारपिन का या अन्य तिल या सरसों का कोई भी तेल मिल जाए उसको उस पर डाल दें डब्बे में तेल। वैसे तो लोबान का मिल जाए सर्वप्रथम ये बताया गया, फिर तारपिन बताया गया, फिर जाके अन्य तेल। डब्बे में आपने तेल डाला, उसके बाद इस सर्प को आप उसमें डुबो दें, यानी कि जो सर्प में के मुख में आपने गाय का गोबर लगाया और ये शहद लगाया, उसको उस डब्बे में डाल दें तो जिसमें कि वो डूब जाए और उस डिब्बे को आप बंद कर दें। अब ये प्रक्रिया कब बताई गई है करने के लिए? या तो नागपंचमी, श्री कृष्ण जन्माष्टमी, शिवरात्रि, अमावस्या या किसी भी कृष्ण पक्ष के सोमवार के दिन इस प्रक्रिया, इस प्रयोग को, इस उपाय को करना चाहिए। तो इसी दिन आप लोग करेंगे इसको। इस दिन अब आपने डब्बे में वो सर्प को डालकर उसको बंद कर दिया। अब इसे किसी बहते हुए जल में आपने छोड़ देना है, या बहता हुआ जल ना प्राप्त हो तो किसी शमशान वाली जगह में या किसी वीरान वाली जगह में जमीन से थोड़ा मिट्टी को हटाकर, यानी कि गड्ढा खोदकर उसमें इसे आप दबा दें और वापस अपने घर को आप चले आए। वापस ही आएंगे लेकिन पीछे मुड़ के नहीं देखना होता है। ये किसी भी उपाय में होता है, जब आप इस राहु ग्रह से संबंधित करें या किसी अन्य ग्रह से या कोई भी ऐसा उपाय, नजर दोष से आदि उपाय किया जाता है तो पीछे मुड़ के कभी भी नहीं देखा जाता है। और घर में आने से पूर्व, अपने भीतर प्रवेश करने से पूर्व अपने हाथ पांव धोकर अपने शरीर में कुछ पानी की बूंदें डालकर या गंगा जल गोमूत्र से शुद्ध करके ही भीतर प्रवेश करना होता है। तो ये उपाय यदि आप एक बार में ही शक्तिशाली है और इसका असर देखने में आ जाता है। खुदान खुदास्ता किसी प्रकार से यदि एक बार में आपको लग रहा है कि कोई असर नहीं हो रहा है तो तीन बार या सात बार इस प्रयोग को, उपाय को अवश्य ही कर लेना चाहिए। यदि आप तीन बार या सात बार इस उपाय को कर लेते हैं तो ये मान के चल ली चलिए, लिख लीजिए गारंटी के साथ, दोबारा पूरे जीवन काल में राहु ग्रह फिर कभी आपको सताएंगे नहीं, क्योंकि राहु ग्रह को आपने दबा दिया, यानी कि राहु ग्रह दब गए, उनकी जो शक्ति थी उसको आपने दबा दिया। अब वो उनका जो कुप्रभाव है वह कभी आपको नहीं प्राप्त होगा, क्योंकि आपने उनके मुख में ही गोबर, जिससे कि उनका मुख जो खराब हमारे ओर जो उनकी किरणा आती वो बंद हो गई, या फिर शहद से, शहद को भी बहुत शक्तिशाली माना जाता है, गोबर और शहद का ही वर्णन है, तो उसको उनके मुख में दबा लगाकर डब्बे में दबा दीजिए, डालकर बंद करके जल में या वीरान जगह, शमशान या वीरान में उसे आप गड्ढा खोद कर डाल दीजिए या विसर्जित कर दीजिए। दोबारा कभी नहीं सताएंगे आपको राहु ग्रह। इतना जबरदस्त यह उपाय बताया गया है। इसी के साथ साथ केतु ग्रह का भी एक बहुत ऐसा ही उपाय बताया गया है जो पूंछ से संबंधित है, उसको भी अतिशीघ्र ही हम आप लोगों के बीच लाने का प्रयास करेंगे।
तो कैसा लगा आपको यह उपाय राहु ग्रह से संबंधित? पूर्व में भी हम आप लोगों के लिए एक से बढ़कर एक उपाय लेके आते हैं, शास्त्र सम्मत सिद्ध, जो कि फलदायी होते हैं। और कमेंट बॉक्स में जाके आप देख सकते हैं, पूर्व में से जो लोग जुड़े हैं उन्हें तो पता ही है, जो नए लोग देख रहे होंगे तो पुराने राहु ग्रह या किसी भी ग्रह के उपायों पे एक बार जाके देखिए, लोगों ने आजमाया है और प्रतिफल प्राप्त किया हुआ है। और ये उपाय भी वैसा ही है, क्योंकि जब राहु ग्रह किसी भी प्रकार से शांत न हो रहे हो तो उस परिस्थिति में राहु ग्रह को शांत करने के लिए एक माना जाने वाला यह सिद्ध उपाय है। तो हम आप लोगों से आग्रह करेंगे कि यदि पीड़ा राहु ग्रह की चल रही हो तो तनिक भी देर ना करें और इस उपाय को आजमा लें। प्रतिफल आपके हाथ में होगा, हैरान हो जाएंगे आप देखकर इसके परिणाम। तो जानकारी अगर अच्छी लगे तो जरूर आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, हमेशा कहते हैं हम लोग। और नए लोगों से तो आग्रह रहता है कि जब आपको हमारी जानकारियां पसंद आती हैं तो जुड़िए Gayatri jyotish Kendra के साथ। चैनल को सब्सक्राइब तो करते ही हैं आप, लेकिन बेल आइकन अवश्य दबाइए, जिससे कि जब भी जानकारी यहाँ से प्रसारित हो तो आप लोगों तक पहुंचे और आप उसका आनंद ले पाएं। तो मिलेंगे ऐसी ही किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।